Investment options under section 80C I think कुछ ही दिन बचे अभी थर्टी फ़र्स्ट मार्च के लिए तो अगर अभी तक आपने 80C के लिए Section 80C के लिए इन्वेस्टमेंट नहीं किया जिसमें 1.5 लाख रुपीस तक आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, और अगर आप हाईएस्ट टैक्स ब्रैकेट में हो तो मोर देन 45,000 रुपीस का टैक्स आप यहाँ पे सेव कर सकते हो। So last minute options are आप ELSS में इन्वेस्ट कर सकते हो, इक्विटी लिंक्ड सेविंग स्कीम, जिसे टैक्स सेविंग फंड्स भी कहा जाता है, म्यूचुअल फंड्स की तरह वो होते हैं, तीन साल का लॉक इन होता है, बट इन्वेस्टमेंट होराइजन पांच साल से ज्यादा होना चाहिए। That would be my suggestion. Other option for last minute investment could be tax saving FDs, पांच साल के लिए आप कर सकते हो। डेट इंस्ट्रूमेंट है, कंजर्वेटिव इन्वेस्टर्स के लिए सही हो सकता है। PPF में पैसा डाल सकते हो। EPF में जो आपका डिडक्शन होता है वहां पे भी Section 80C का बेनिफिट मिलता है। प्लस आप वॉलंटरी पीएफ भी वहां पे सबमिट कर सकते हो, बट अभी टैक्सेशन के रूल्स चेंज हो गए उस पर, तो I think वो सारी चीजें आपको ध्यान रखनी होगी। सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम में डाल सकते हो अगर आप सीनियर सिटीजन हो तो। इंश्योरेंस के जो प्रीमियम्स होते हैं वो भी Section 80C के अंडर आते हैं। तो ऐसे बहुत सारे ऑप्शंस आप लोगों के पास अवेलेबल है, आप लोग लास्ट मिनट में ये सारी चीजें कर सकते हो। बट एक चीज हमेशा याद रखना दोस्तों कि अगर डेट इंस्ट्रूमेंट में Section 80C के डेट इंस्ट्रूमेंट जैसे कि PPF हुआ या फिर EPF हुआ या फिर Tax Saving FD हुई, तो ये सारे ऑप्शंस में अगर आप पैसा डालना चाहते हो, so then the suggestion would be कि first week of a financial year आपका इन्वेस्टमेंट वहां पे होना चाहिए, because वहां पे कोई रिस्क होती नहीं है। सो जितना जल्दी आप इन्वेस्टमेंट करोगे उतना ज्यादा इंटरेस्ट आपको वहां पे मिलेगा। तो मैं आशा करता हूँ ये छोटा सा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। ऐसे वीडियोस के लिए चैनल पे बने रहिए। Investment related, financial planning related, mutual funds related, stocks related अगर कुछ जानकारी और ज्यादा चाहिए तो invest dot in को विजिट कीजिए और वहां जाके आप हमारे रिसर्च प्रोडक्ट्स को सब्सक्राइब कर सकते हो। तो ऐसे वीडियोस के लिए चैनल पे बने रहिए और नेक्स्ट वीडियो तक के लिए मुझे आज्ञा दीजिए। जय हिंद।